एक और बड़ी कबर दिल्ली के पॉश इलाके मालवी नगर से आ रही है जहां एक घर का ताला तोड़ कर चोड़ों ने 55 लाख रुपए पर हाथ साफ कर दिया घर से 15 लाख रुपए की नकदी और 40 लाख रुपए की जूवी चूरी की गई है पीडित की शकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है बताया जा रहा है कि वारदाथ 8 मई के सुबह करीब 11 लजे हुई थी जब पीडित के घर पर कोई मौजूद रही था मई पुलिस का कहना है कि एक चोर की लोकेशन मिल चुकी है CCTV फूटेज भी सामने आई है जिसमें देखा जा सकता है किस तरह से ये चोर घर के अंदर घुस रहा है 55 लाख रुपए पर हाथ साफ कर दिये हम लोग अपने आपको इस एरिये में सुरक्षित फिल नहीं कर रहे है उसका में डीजन यही है कि पुलीस वालों के पास आज के एट में CCTV फूटेज है उन लड़को जिनों ने चोरी करिये उनकी फोटोस है सब कुछ है इनके पास उसके बावजूद भी है कुछ एक्षन ही ले रहे है पुलीस इनों ने एक चोर को पगड़ा मलब यह कहते हैं उनके पांचों में से एक बंदा ही यह था इनोंने CCTV फूटेज दिखाई मुझे और बाद में अब जाकर कहते हैं कि उसको जमानत में लगए उस चोर को उस चोर को छोड़ दिया